दोस्तों किड्नी के बिमारियों को सालेंट किलर भी कहा जाता है क्योंकि किड्नी के बिमारियों में शुरुआती स्टेज में किसी भी तरीके के कोई भी लक्षन नहीं आते जिसके वेज़े से इंसान को ये पता नहीं चल पाता कि उन्हें किड्नी के बिमारियां हो रखी हैं और जब लक्षन आने चलो होते हैं तब बात हांसे निकल चुकी होती है किड्नी के बिमारियां ऐसे स्टेज पर पहुँच चुकी होती है जहां पहुचकर एक एलोपेथी डॉक्टर आपको सिर्फ डालेसिस और किड्नी ट्रांस्प्रांट की सलाही दे पाता है क्योंकि एलोपेथी में क्रॉनिक किड्नी फेलियर का कोई भी सक्सेस्फुल एलाज नहीं है इसी वैसे एक इनसान को हर साल रेगुलर हेल्थ चेक अप कराने चाहिए जिसे उन्हें उनके शरीर के कई सारे आकड़े पता चलते रहें ऐसे ही कुछ आकड़े जो किड्नी के हेल्थ का संकेत देते हैं उनमें से दो हैं यूरिया और केटनाई लेवल यूरिया और केटनाई लेवल आपके शरीर का किड्नी फंक्शन नापने में आपकी मदद करते हैं अगर आपका केटनाई और यूरिया लेवल जादा मातरा में हैं तो आपकी किड्निया खराब हो चुकी हैं और आपकी किर्णी का फंक्शन दीरे दीरे और गिरता जाएगा आपके शरी में यूरिया तब बनता है जब आपके शरी में मौजूद पोर्टीन आपके शरी के द्वारा इसमाल कर लिया जाता है वैसे तो यूरिया आपके शरीर से आपके किन्नी द्वारा यूरीन के रूप में फिल्टर कर दिया जाता है वहीं क्रेट नाइन एक ऐसा सब्सेंस होता है जो आपके शरीर में मसल्स तूटने से बनता है इंसानी शरीर में दिन भर लाखो करोडों मसल्स टूपती रहती है और ये मसल्स दीरे दीरे आपके खून में क्रेट 9 के रूप में एकठा होती जाती है क्रेट 9 भी आपके शरीर से किड्नी द्वारा यूरीन के रूप में निकाल दिया जाता है यूरिय और क्रेट नाइन दोनों ही एक तरीके की जंदगी हैं और आपके शरी को नुकसान पहुचाती रहती हैं इसलिए तो एक हल्दी किड्नी आपके शरी से इन जंदियों को निकाल के बाहर फिक देती है पर अगर आपके किड्नी आढंग से काम नहीं कर रहीं तो आपके शरी में क्रेट नाइन और यूरिय की मातरा धीरे धीरे बढ़ती जाएगी क्रेट नैन और यूरिया की मातरा के धीरे धीरे बढ़ने से आपके शरी में और भी तरह की बिमारियां धीरे धीरे होती जाएंगी आपके शेरी में तरह तरह की सिंटम्स आते जाएंगे जैसे कि आपके चहरे में सूजनाना, आपके पैर में सूजनाना, आपके कलाईयों में सूजनाना, आपको बार बार यूरी राना, आपके शेरी में तरह तरह की खुजली होना, आपको भूख कम लगना और उल्टी जैस महसुस होना ये तरह तरह के symptoms ये बताते हैं कि आपकी किड्निया बहुत ज़्यादा मात्रा में fill हो जाती हैं और ये इसलिए आते हैं क्योंकि आपके शिरी में URIntea and Cretinica 9 बहुत्यी ज़्यादा मात्रा में एकठखा हो गया है आपके शिरी में URI discontinuity और Cretinica 9 более ही कम मात्रा में बने इसी वज़े से आपको एक डाइट प्लान में चलना पड़ता है आपको ऐसे फूट खाने होते हैं जिर में क्रेटनाइन की मात्रा बहुती ज्यादा कम हो साथ उसमें प्रोटिन की मात्रा भी बहुती ज्यादा कम हो वैसे तो प्रोटिन आपके शरी के ल आपको ऐसी चीज़े नहीं खानी जिसमें ज्यादा मातर में नमक हो, जिसमें ज्यादा मातर में फॉस्फोरस हो, जिसमें ज्यादा मातर में पोटेशियम या फैट और कॉलेस्ट्रोल हो, क्योंकि ये सारी चीज़े भी मिलकर आपके किन्यों को और ज्यादा खराब करती अगर आपने अपने शिरीक का यूरिया और क्रिटने लिवल कंट्रोल नहीं किया तो यह आपके पेशन्ट के लिए काफी हामफुल हो सकता है। आपके बॉड़ी में तरह तरह की स्किन प्रॉब्लम भी हो सकती है। इसके लिए आपको ज़र्द पड़ेगी कर्मा अरवेदा के अरवेदिक ज्यान की। कर्मा अरवेदा ने देश विदेश के 35,000 से ज़ादा किड्नी के पेशन्टों को सफलता से ठीक कर दिखाया है। आचा है वीडियो आपको ज़रू अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलें। मिलते हैं अगले वीडियो में हेल्दी रहें, खुश रहें। अगर आप भी किड्नी डालेसिस पर हैं और बचना चाहते हैं इस पेनफुल प्रोसीजर से, तो आप भी डॉक्टर पुने धवन से संपर कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.karmaayurveda.com पर लॉग आन भी कर सकते हैं।